आप मेरी चैनल पे नए हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिये थाइम क्यूँ हलो फ्रेंज हलमा की रसी में आप सबका स्वागत है मैं उम्मीद करती हैं आप सब लोग ठीक होंगे मैं भी ठीक हूँ आज मैं कुरकुरी बिंडी बना रही हूँ तो मैं कम तेल में कुरकुरी बिंडी बना रही हूँ जो बिंडी है मैंने उसको साफ कर लिया है और इनको सबको मैंने चार या पांच या छे टुकडों में कर लिया है ऐसे लंबे लंबे पीसेस देख सकते हो मैंने काट लिया है अब इसी में मैं स्वाद अनुसार नमक डालेंगे एक छोटा चम्मच लाग निच पॉर्डर आप चाहें तो हरी वाला भी डाल सकते हो और थोड़ा सा गरम मसाला और आपके पास गरम मसाला नहीं है तो कोई बात नहीं अब हम इसमें डालेंगे करीब दो चम्मच करीब हम बेसिंग डालेंगे और इसको बहुत अच्छे सी मिला लेंगे इसको हाँच सी ही ऐसे सिकर के अब देख सकते हैं तरप मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया था तो यह तेल मैंने बहुत कम ही तेल दिया है एक्चली मैं इसको डीफ फ्राई ही करते हैं लोग बट मैंने डीफ फ्राई नहीं कहिए आप यह देख सकते हो यह बहुत अच्छी तरह से सारे में मिक्स हो आप देख सकते हो ये कम तेल में ही बढ़िया रोस्थ हो जाता है आप चाहे तो तेल कम या ज़्यादा कर सकते हो लेकिन मेरे को कम तेल में ही करना था इसलिए मैंने ऐसे बनाया आप देख सकते हो थोड़ा थोड़ा ये होना शुरू हो गया है क्योंकि ये कम तेल में है न तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है इसको पकने में आप देख सकते हो मेरी कुल्कुरी भंडी बनके तयार है आप भी बनाएए खाये और इंजय कीजिए और मेरी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब तरना मद भूलिए थाइंक्यू बबाई